ओम नमो श्री वेंकटेशाय। Professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत श्री गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित Sri Ramcharit Manas के बालकाण्ड से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या अब करने जा रहा हूँ। अब प्रभु श्री रामचंद्र जी का आगमन हुआ, माता कौशल्या जी से जो वार्तालाप और चार भुजाधारी जो भगवान श्रीमन नारायण अब बिल्कुल बालक रूप धारण कर लिया है और कौशल्या को ऐसे पुत्र वात्सल्य दिखाने के लिए, पुत्र वात्सल्य प्राप्त करने के लिए अब प्रभु श्री रामचंद्र जी बालक बन गए हैं। अब आगे क्या हुआ, पहले तुलसीदास जी के शब्दों में पद देखेंगे और इसके साथ साथ पद की व्याख्या भी अब हम देखेंगे। सुनि सिसु रुदन परम प्रिय बानी, संभ्रम चलि आईं सब रानी। हरषित जहँ तहँ दाई दासी, आनंद मगन सकल पुर भासी। दसरथ पुत्र जन्म सुनि काना, मानहुँ ब्रह्मानंद समान। परम प्रेम मन पुलक सरीरा, चाहत उठन करत मति धीरा। जाकर नाम सुनत शुभ होई, मोरें गृह आवा प्रभु सोई। परमानंद पुरी मन राजा, कहा बोलाइ बजावहु बाजा। गुर बसिष्ठ कह गयउ हँकारा, आई द्विजन सहित नृप द्वारा। अनुपम बालक देखेन्हि जाई, रूप राशि गुण कहि न सिराई। नंदीमुख सराध कर जातकरम सब कीन्ह, हाटक धेनु बसन मनि नृप विप्रन्ह कह दीन्ह। देखिए तुलसीदास यहाँ जिस प्रकार राम मतलब चतुर्भुजधारी, मतलब हम ऐसे कहते हैं कि चार भुजाओं से सहित जो श्रीमन नारायण का अवतार प्रकट होने के बाद अब माता को पुत्र वात्सल्य पाने हेतु अब एकदम शिशु का रूप धारण किया। अब रूप धारण करते ही क्या हुआ, सुनि सिसु रुदन परम प्रिय बानी, संभ्रम चलि आईं सब रानी, हरषित जह तह दाई दासी, आनंद मगन सकल पुरबासी। जैसे बच्चे के रोने की बहुत ही प्यारी ध्वनि सुनकर देखिए सब रानियां उतावली होकर दौड़ी चली आई, दासियां हर्षित होकर जहां तहां दौड़। अब देखिए अनेक वर्षों के बाद अंतःपुर में बच्चों की आवाज, वो भी साधारण बच्चा नहीं है, इस संपूर्ण जगत के सृष्टिकर्ता श्रीमन नारायण का अवतार प्रभु रामचंद्र जी पधारे हैं। देखिए, और ये अंतःपुर में स्थिति है। और आगे क्या बता रहे हैं देखिए, हर्षित जह तह दाई दासी, आनंद मगन सकल पुरवासी। सिर्फ अंतःपुर वाले ही नहीं, पुरवासी मतलब संपूर्ण नगर के सारे पुरवासी आनंद में मग्न हो गए हैं। दशरथ पुत्र जन्म सुनिकान, मानहु ब्रह्मानंद समान, परम प्रेम मन पुलक शरीरा, चाहत उठन करत मत धीरा। अब देखिए राजा दशरथ जी पुत्र का जन्म यह समाचार कानों से सुनते ही, कानों देखिए जन्म भगवान श्री राम जी का जन्म कानों से सुनकर मानो ब्रह्मानंद में समा गए, मतलब आनंद का कोई सीमा नहीं हो गई, मन में अतिशय प्रेम है, शरीर पुलकित हो गया और प्रसन्नता में, खुशी में, आनंद में अधीर हुए हैं। और देखिए बुद्धि को धीरज, हाँ थोड़ा अब होश देखिए, और प्रेम में शिथिल हुए शरीर को संभाल कर वे उठना चाहते हैं। जाकर नाम सुनत शुभ होई, मोरे गृह आवा प्रभु सोई, परमानंद पूरी मन राजा, कहा बोलाई बजावहु बाजा। देखिए हम सब जानते हैं जिनका नाम सुनने से ही कल्याण होते हैं, नाम बोलने से ही जन्म तर जाता है, अनेक जन्म जन्मांतर के सारे पाप नाश हो जाते हैं। ऐसे प्रभु मेरे घर में आए, यह सोचते ही राजा का मन परम संतोष, मतलब अत्यंत संतोष हो गया और आनंद से पूर्ण हो गया है। उन्होंने बाजा वालों को बुलाकर कहा कि अब बाजा बजाओ, राजा है और राजा के वो चक्रवर्ती थे, तत्कालीन समय के भारत के चक्रवर्ती हैं और दशरथ जी, इसीलिए और आगे क्या क्या बना मना रहे हैं देखिए।
गुर वशिष्ठ कहाँ गयव हकारा, आई द्विजन सहित नृप द्वारा। अनुपम बालक देखे नहीं जाई, रूप राशि गुण कहि न सिराई। देखिए अब क्या हुआ, तुरंत गुरु वशिष्ठ जी के पास बुलावा गया, मतलब गुरु जी को आमंत्रित किया, क्योंकि अभी आगे का कार्यक्रम करने। और क्या देखिए, और ये तो समाचार दिए, लेकिन इसके पहले ही प्रभु जी आने, रामचंद्र प्रभु आए तो कौन अपने समाचार बुलावे तक कौन रुकता है। वशिष्ठ जी तो इन सबसे तो और परिचित है, इसलिए वे ब्राह्मणों को साथ लिए राजद्वार पर आए। उन्होंने जाकर अनुपम बालक को देखा, कैसे जो रूप की राशि है और जिसके गुण कहने से समाप्त नहीं होती, इसलिए कहते हैं हरि अनंत हरि कथा अनंत हम कहते हैं। मतलब ऐसे जो राशि हैं वो कहते हैं, देखिए अनुपम बालक देखे नहीं जाई, रूप राशि गुण कही न सिराई। मतलब जितना भी गाएं कभी समाप्त नहीं होते हैं। और देखिए, नंदी मुख सराध कर जात कर्म सब कीन्ह, हाटक देन बसन मनि नृप विप्रन ही कहाँ दीन। देखिए अब फिर राजा ने नांदी मुख श्राद्ध करके सब जातक कर्म संस्कार आदि किए और ब्राह्मणों को सोना, गायों, वस्त्र और मणियों का दान दिया है। चक्रवर्ती है उनके पास के, मतलब इससे ये पता चलता है कि तत्कालीन समय के भारत कितनी संपन्न राष्ट्र कह सकते हैं। सो मतलब ब्राह्मणों को ही नहीं, मतलब सबको, मतलब जितने लोग आए हैं सबको जो जो मांगे। आगे और भी तुलसीदास क्या क्या दिया है और विस्तार से आगे के पदों में तुलसीदास का वर्णन हम आगे देखेंगे। और इस पद की व्याख्या संक्षेप में और मैं बताना चाहता हूँ। जब नवजात शिशु, मतलब अभी अभी बालक, नवजात बालक के रोने की बहुत ही मधुर प्रिय ध्वनि सुनकर सब रानियां उतावली होकर दौड़े चली आई। दासियां हर्षित होकर जहां तहां दौड़ने लगी। उनकी मन की कोई आनंद के लिए सीमा नहीं है। सारे पुरवासी संतोष में डूब गए। दशरथ जी पुत्र का जन्म होना कानून से सुनकर मानो ब्रह्मानंद में समा गए। उनके मन में अतिशय प्रेम है, शरीर पुलकित हो गया है। और इसका मतलब आनंदातिरेक में अधीर हुई बुद्धि को धीरज देखकर और प्रामादिक्य में शिथिल हुए शरीर को थोड़ा संभाल कर वे उठना चाहते हैं। आगे क्या हुआ देखिए।
जिनका नाम सुनने से ही कल्याण होता है, वही प्रभु मेरे घर आए हैं। सब जानते हैं प्रभु का नाम सुनना भी बहुत पुण्य, अनेक जन्मों का पुण्यों का फल होना चाहिए। नहीं है तो पूर्व जन्म के पुण्यों के बिना हम प्रभु नाम भी सुन नहीं पाते हैं। ये भी सब प्रभु की कृपा है। और इस विचार से देखिए, राजा का मन परम दिव्य संतोष और आनंद से भर गया है। उन्होंने बाजा वालों को बुलाकर कहा कि बाजा बजाओ ना, गाड़े क्या नहीं है, राजा चाहे तो क्या नहीं होता, चक्रवर्ती है सब। अब गुरु वशिष्ठ जी को बुलावा गया, वे ब्राह्मणों के साथ लिए राजद्वार पर आए। उन्होंने जाकर अनुपम बालक को देखा, जो रूप की राशि और जिसके गुण कहने से समाप्त नहीं हो सकते। वेद भी इसीलिए नेति नेति कहकर छोड़ दिया, क्योंकि हम कितना गा सकते हैं प्रभु के गुण। ऐसे अनुपम भगवान श्रीमन नारायण का शिशु रूप का दर्शन करके अपने आप को कृतार्थ हो गए हैं। और इसके बाद तब राजा ने नांदी मुख श्राद्ध करके सब जातक कर्म संस्कार के विधान किए और ब्राह्मणों को सोना, गौ, वस्त्रों और मणियों का जितना चाहे उतना उन्होंने दान के रूप में दे दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद।